गाइस मैं डेली अपनी वीडियोस में आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ कि भाई ये सारी चीज़ें जो है एक नए ट्रेडर को नहीं करनी चाहिए, नहीं तो मार्केट में बड़ा नुकसान हो सकता है, या फिर ये सारी चीज़ें जो है करनी चाहिए अगर आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हो। तो ये सारी चीज़ें मैं किस बेस पे बताता हूँ आप लोगों को? जो गाइज मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो गलतियां मैंने कर रखी हैं इनिशियली, या फिर जिस तरह से मैं बड़े पॉइंट्स तक वेट करता हूँ, तो वो चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ, या फिर जो मैं डेली देखता हूँ किस तरह से ट्रेडर मार्केट में नुकसान करा रहे हैं। काफ़ी सारे लोग हैं जो मुझे डेली अप्रोच करते हैं, मेरे यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं और मुझे बताते हैं कि भाई हमने ये ट्रेड लिया, यहाँ पे हमें इतना नुकसान हो गया। मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या गलती की आप लोगों ने, और वो गलतियाँ आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, वो एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ ताकि आप लोग वो गलती ना करो, आप लोगों को इतना बड़ा नुकसान ना हो जाए। तो गाइस डेली सैकड़ों मैसेजेस आते हैं मुझे, जिसमें आ, मैं ट्रेडर्स की स्टोरी देखता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ कि किस तरह से वो लोग काम कर रहे हैं, किस तरह से उनको नुकसान हो रहा है, या फिर जो लोग मार्केट में पैसा बना रहे हैं तो किस तरह से पैसा बना पा रहे हैं। तो गाइस यहाँ पे आज मैं कुछ एग्जांपल्स आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ जहाँ पे ट्रेडर्स ने काफ़ी नुकसान किए हैं। जैसे कि ये भाई हैं, अब यहाँ पे देखो ये बता रहे हैं कि इनका ये एक ही दिन का नुकसान है, इनका तीन लाख बाईस हज़ार रुपये का ये इनका इंट्राडे लॉस है। और यहाँ पे ये बता रहे हैं कि इनको जो नुकसान हुआ है किस वजह से हुआ है, कॉल प्रोवाइडर की वजह से, किसी ने कॉल दी उस पर काम किया, उस पर नुकसान हो गया। तो देखो यहाँ पे दो चीज़ें हैं, पहली चीज़ तो कॉल पे काम नहीं करना, टिप्स और एडवाइस की जरूरत नहीं है, जो चीज़ आप खुद कर सकते हो वो चीज़ के लिए आपको किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। दूसरी चीज़, अगर आपने किसी की टिप पे काम कर भी लिया तो भाई स्टॉप लॉस फॉलो करो। अब ऐसा थोड़ी आपने एक चीज़ खरीदी, किसी ने आपको खरीदने के लिए कि चार सौ रुपये में खरीद लो तो उस पर आप स्टॉप लॉस ही नहीं लगाओगे, या फिर पूरी की पूरी कैपिटल अपनी आप उस पर लगा दो, ये चीज़ भी गलत है। किसी के आप टिप्स ले रहे हो, कॉल ले रहे हो, तो पहले उसको टेस्ट तो कर लो कि वो कितनी अच्छी कॉल प्रोवाइड करता है, दो चार दिन काम करके देखो, उस पर पेपर ट्रेड कर लो और देखो कितनी इफेक्टिव है उसकी कॉल्स। उसके बाद डिसाइड करो कि हाँ आपको कितनी कैपिटल शुरू करना है। ये डिसीजन तो आप लोग ले ही सकते हो ना। तो गलती सिर्फ कॉल प्रोवाइड करने वाले की नहीं है, लेने वाले की भी है, उसको फॉलो करने वाले की भी है। और गाइस इस तरह के बहुत सारे केस हैं जो डेली मेरे पास आते हैं। अगर देखें यहाँ पे एक भाई बता रहे हैं कि इनका कुछ नुकसान हो गया और कॉल और पुट दोनों को लेके इन्होंने ट्रेड किया, और यहाँ पे ये भाई भी हैं, इनका तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा नुकसान है। यहाँ पे ये दिखा रहे हैं कि इनका चौबीस लाख रुपए का नुकसान है। तो मेरे भाई देखो बहुत ही बड़ा नुकसान है ये तो आपका दोस्त चौबीस लाख रुपए का, और नीचे मेंशन कर भी रहे हैं कि दस लाख का नुकसान है, कवर हो पाएगा। तो ऐसा नहीं है कि नुकसान करा लिया तो कवर नहीं हो पाएगा। इनिशियली हर किसी को नुकसान होते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर, और काफ़ी सारे ऐसे ट्रेडर हैं जो अपनी गलतियों को समझ पाते हैं कि क्या क्या गलती की है, उन गलतियों पर काम करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। पर सबसे मेन चीज़ जो है वो है आपको सीखना पड़ेगा, और सीखने के लिए सिर्फ स्ट्रैटेजी पे काम करने की ज़रूरत नहीं है। स्ट्रैटेजी पे तो आप काम करोगे ही करोगे, उससे ज़्यादा मेन जो फोकस रखना है वो अपनी इमोशंस पे रखना है। जहाँ पे आपको बड़े नुकसान हो रहे हैं, चौबीस लाख का नुकसान, इतने बड़े बड़े आप लॉस में बैठते हो, दो लाख का नुकसान ले लिया एक ट्रेड के अंदर, चार लाख का नुकसान ले लिया, क्या जब प्रॉफिटेबल होता है ट्रेड उसमें वेट करते हो? यहाँ पे आप ध्यान दो इस चीज़ के ऊपर कि जब ट्रेड प्रॉफिटेबल होता है, कई बार आपके ट्रेड चलते भी होंगे, वहाँ पे दस हज़ार का प्रॉफिट बुक करके निकल गए, वहाँ पे दो लाख बनने चाहिए थे, तीन लाख बनने चाहिए थे। तो इस चीज़ के ऊपर आपको काम करना है।
और भी गाइज यहाँ पे ये भाई दिखा रहे हैं कि इनका कुछ नुकसान है और ये बता रहे हैं कि डेली ही लॉस करते हैं, डे के एंड तक जो इनकी पोजीशन है वो लॉस में कन्वर्ट हो जाती है। तो ऐसा भी कई ट्रेडर्स के साथ होता है, वो प्रॉफिट तो दिखता है उनको, प्रॉफिट दिखता है, उसके बाद अपने प्रॉफिट को वो लॉक नहीं करते, स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं करते और वो ये अज्यूम करते हैं कोई बात नहीं अभी लॉस हो रहा है, कुछ देर में मार्केट पलट जाएगी। तो एजम्पशन से मेरे भाई दुनिया नहीं चलती, स्टॉक मार्केट तो बिल्कुल भी नहीं चलती एजम्पशंस के ऊपर। यहाँ पे देखिए ये भाई का ही बड़ा नुकसान है, इन्होंने कल स्क्रीनशॉट अपना शेयर किया था मेरे साथ। और यहाँ पे देखिए तैंतीस आठ सौ की पुट इन्होंने खरीदी, कितनी बड़ी क्वांटिटी में, बारह सौ क्वांटिटी, बारह सौ क्वांटिटी में खरीदी, किस भाव पे खरीदी, दो सौ छियानवे के भाव पे, और भाव नीचे आते आते दो सौ पच्चीस तक आ गया, इनका स्टॉप लॉस ही नहीं था। और चार ट्रेड नजर आ रहे हैं इनके, दो जगह इन्होंने प्रॉफिट किया पर दो जगह नुकसान। जहाँ पे प्रॉफिट हुआ वहाँ पे तो बारह और चौदह हज़ार रुपये का प्रॉफिट नजर आ रहा है, जहाँ पे नुकसान हुआ वहाँ तैंतीस हज़ार का और एक लाख रुपये का नुकसान। तो गेम जो है बिल्कुल इसकी उल्टी होनी चाहिए, जहाँ पे नुकसान हो रहा है वो छोटा होना चाहिए, प्रॉफिट हो रहा है वो बड़ा होना चाहिए, ना कि नुकसान बड़ा और प्रॉफिट छोटा। इसका मतलब आप अपना रिस्क एंड रिवॉर्ड मैनेज करके नहीं चल रहे, राइट। यहाँ पे ये दूसरे ट्रेडर हैं, ये भाई ये भी अपना नुकसान दिखा रहे हैं, कह रहे हैं हेल्प मी, और इन्होंने भी काफ़ी सारे अपने स्क्रीनशॉट शेयर किए हैं जहाँ पे इनको नुकसान ही हो रहे हैं। तो मैं भाई लॉस के रीज़न आप लोगों को आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे और आप लोग खुद जानते हैं कि किस रीज़न से आपको नुकसान हो रहा है। तो जब भी कभी नुकसान हो डे एंड पे देखा करो कि आपने क्या गलती की हुई, बिना गलती के बड़ा नुकसान नहीं हो सकता, छोटा नुकसान तो हो सकता है। कोई भी ट्रेड लोगे हो सकता है कि आपने एक ट्रेड लिया नहीं चला, दो ट्रेड लिया वो भी नहीं चले, चार ट्रेड ले लिए, पांच ट्रेड ले लिए वो भी नहीं चले, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर आप छोटे छोटे लॉसेज में बाहर निकल रहे हो। पांच ट्रेड भी गलत हो सकते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि आपको जहाँ पे नुकसान हो रहा है वहाँ पे आप और गलतियाँ करो, वहाँ पे आप एवरेज बनाओ, वहाँ पे आप स्टॉप लॉस ही ना लगाओ। ये भाई जो हैं, अब इनका भी देखो आप एवरेज प्राइस क्या है, दो सौ पचासी का, भाव कहाँ पे पहुँच गया एक सौ तीन पे, कितना परसेंट नीचे आ गया यार, और यहाँ पे कोई स्टॉप लॉस ही नहीं है। हालांकि अच्छी चीज़ ये है कि क्वांटिटी छोटी है, सिर्फ चार लॉट के अंदर काम कर रहे हैं, पर किसी के लिए भाई चार लॉट में काम करके अठारह हज़ार रुपये का नुकसान जो है वो भी काफ़ी बड़ा हो सकता है, और किसी के लिए ढाई लाख का नुकसान भी कुछ नहीं है। तो गाइज ये चीज़ें नहीं करनी, स्टॉप लॉस ही हर जगह मुझे नज़र आता है। स्टॉप लॉस एक स्टॉप लॉस एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको बड़े नुकसान होने से बचा सकता है और आप कहीं ना कहीं प्रॉफिट की तरफ आगे बढ़ सकते हो अगर आप स्टॉप लॉस लगाना सीख लो, अगर आप स्टॉप लॉस लगाना शुरू कर दो, आदत बना लो इसकी। ऐसा नहीं है कि इसमें आपको कुछ पढ़ना पड़ेगा, पढ़ाई करनी पड़ेगी स्टॉप लॉस लगाने को, आदत बनानी पड़ेगी आपको कि जब भी ट्रेड लेना है स्टॉप लॉस लगाना है, जब भी ट्रेड अगेंस्ट जाएगा वहाँ पे एग्जिट करना है। अब ये भाई देखो यहाँ पे इन्होंने ट्रेड लिया, चाहे दो लॉट में ही ले रखा है, बहत्तर पे खरीदा, अट्ठाईस हो गया, आधे से भी कम हो गया भाव, होल्ड करके बैठे हैं। तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखो मेरे भाई, स्टॉप लॉस लगा होना चाहिए और यही जड़ है नुकसान की। जो बड़े नुकसान होंगे उसके पीछे आपको यही दिखेगा हमेशा एंड ऑफ द डे जब अपनी पोजीशन देखोगे कि मुझे बड़ा नुकसान क्यों हो गया। बड़ा नुकसान इसलिए हो गया क्योंकि आपने छोटा नुकसान देख के अपनी पोजीशन काटी नहीं। आप लोगों ने मेरी वीडियो में देखा होगा, कई बार मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि छोटा सा नुकसान हुआ मैं बाहर आ गया, छोटा सा नुकसान हुआ बाहर आ गया। अब उस पर काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, भाई आप जल्दी डर जाते हो। अरे भाई डरूंगा नहीं तो यहाँ पे लाखों का नुकसान हो जाता है। मैं इसी से डरता हूँ कि मुझे कहीं बड़ा नुकसान ना हो जाए। छोटा नुकसान बर्दाश्त कर सकता है कोई भी, बड़ा नुकसान जो है उसको कहीं ना कहीं गाइज डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाता है। फिर ट्रेडर जो है वो कहीं ना कहीं डिप्रेस हो जाता है कि भाई अब क्या होगा। अब वो अपने नुकसान को रिकवर करना चाहता है, फिर कसमें खाने लग जाता है कि आगे से मैं ट्रेडिंग छोड़ दूंगा, बस मेरा एक बार नुकसान रिकवर हो जाए। तो यार ये चीज़ ठीक नहीं है। यहाँ पे देखो ये भाई जो है अपना एक लाख रुपए का नुकसान करा के बैठे हैं और ये बता रहे हैं कि अभी तक मतलब आज तक का इनका टोटल लॉस है ये जो एक लाख रुपए का है। ये एक और जगह देखो, यहाँ पे बड़ा नुकसान देखने को मिल रहा है, तीन लाख चौवालीस हज़ार रुपये का नुकसान। ये बता रहे हैं मुझे कल लॉस हो गया, तीन लाख चौवालीस हज़ार रुपये का नुकसान है। और यहाँ पे भी कारण आप देखो, आपको नज़र आएगा, या तो बड़ी क्वांटिटी या फिर स्टॉप लॉस का ना होना। एक जगह इनका तीन तिरतालीस का नुकसान है, एक जगह लाख रुपए का भी नुकसान है, एक जगह उनतीस का, दो जगह इन्होंने प्रॉफिट भी किए हैं, पर प्रॉफिट इतने बड़े नहीं थे कि इनका नुकसान जो है वो रिकवर हो पाता। तो दोस्त आदत बना लो, स्टॉप लॉस लगा के काम करना है। जहाँ पे नुकसान हो रहा होगा छोटे नुकसान में ही काट दो यार, नहीं तो वो दस हज़ार रुपये का नुकसान दिन के आखिर तक लाख का बन जाता है, दो लाख का बन जाता है। वो दस लाख का नुकसान जो है उसके बाद इतनी सारी गलतियाँ होती हैं, उसको देख के अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करोगे कि आप किसी भी तरह से उसको रिकवर करना चाहते हो कि दस हज़ार का नुकसान बस रिकवर हो जाए, मैं कॉस्ट पे आ जाऊँ, हल्का सा मुझे ग्रीन नज़र आ जाए, मैं एग्जिट कर जाऊँगा। अरे भाई अगर ग्रीन नज़र आ भी जाएगा तो वहाँ पे कितना पैसा बना लोगे, दस हज़ार तो बनाओगे, पर वहाँ पे आप देखो कितना बड़ा रिस्क ले रहे हो आप एवरेज करके, स्टॉप लॉस ना लगा के, डे के एंड तक वेट करके। तो ये सब चीज़ें आपको करनी छोड़नी है। तो गाइज़ आप लोगों ने भी नुकसान कराए होंगे, I am sure कि हर नया ट्रेडर नुकसान ही कराता है इनिशियली। तो जिस टाइम पे आपने अपनी ट्रेडिंग जर्नी शुरू की थी उस टाइम पे आपने नुकसान कराए, किस तरह से आपने अपने नुकसान कराए, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ये चीज़ बताइएगा।